जब भी आप सडक पर चलते होंगे तो बहुत सारे लापरवाही से वाहन चलाते हों लोगों को देखते होंगे बहुत सारे बत्तमीज लोगों को भी आप देखते होंगे और बहुत सारे ऐसे लोगों को भी देखते होंगे जो कानून का पालन नहीं करते बलकि लगबग जो ट्रैफिक पुलिस होती है उन्हें जान से मारने तक की भी कोशिश करते हैं जो वीडियो आप देख रहे हैं इस तरीके की वीडियो तमाम आप दिल्ली इन्वेडा गुडगाओं की सड़कों पर आप देखते होंगे किस तरीके से पुलिस वालों को कार वाले ट्रक वाले घस वो भी आपको पता चलेगा लेकिन इसकी आपको कीमत कितनी चुकानी पड़ सकती है कीमत इसकी कितनी भारी हो सकती है वह अगर आप सुनेंगे तो शायद आपके पैरो तले से जमीन खिसक जाएगी इसी पर ज्यादा चर्चा करने के लिए आसान भाशा में से समझाने के ल इनाम क्या क्या हो सकते है पूरा डीटेल में समझाईएगा देखे इस तरह की हरकत मुझे लगता है अभी शेक जी लोगों को ये लगता है कि हम दिली में रहते हैं और हमारा ये फिला मिनिस्टर जानकार है हमारा ये पुलिस वाले बिगाड क्या लेंगे और जब ये हुआ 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 है इस परसन ने या तो रेड लैट जंप करी है या कोई ट्रैफिक की कोई करा है और पुलिस ने इसको रोकने की कोशिश करी है अब अगर पुलिस ने वहां पर इनको रोकने की कोशिश करी है तो इस परसन को वहां रुप करके अगर इसने को वागने की कोशिश करते हैं अब इस पूरे मामले में जब इस गाड़ी को रोकने की कोशिश करी गई तो इस परसन ने जो भी गाड़ी चला रहा था इसने क्या करा है वहाँ पर दोनों पुलिस वालों को बन पर बढ़ने का मतलब यह नहीं है कि इन्वाइट कर रहा है कि मेरे बन पर बैठ जाओ जब पुलिस को रोकने की कोशिश करी तो इसने अपनी गाड़ी चला दी और वह दोनों पुलिस वाले जो सामने खड़े थे वह बन अ आ गए और वह बन पर घुमा करके उनको सैर करा रहा देगे कभी पीछे ले आ रहा है कभी गाड़ी को आगे ले आ रहा है फिर जब उसको लगा यह मेरे बन पर बैठे है वह इनको कैसे उतरूं तो वहाँ पर वो ब्रेक मारता है तेज दोनों पुलिस वाले नीचे गिरते यह सवाल इसलिए क्योंकि हर रेड लाइट पर आपको कैमराज मिलेंगे दिल्ली नौइडा गुडगाओं की सड़कों पर अगर वो आपके रोकने से नहीं रुक रहा है तो आप अपनी जोखिम जान जोखिम में क्यों डाल रहे हैं बाइचांस यह गाड़ी का पहिया कई बार ऐसा होता है कि पुलिस वाले भी अपनी पावर को एकसीड करते हैं वो क्या करते हैं जा करके परसन की गाड़ी की चावी निकालने की कोशिश करते हैं मैंने बहुत देखा ऐस इस इंसिडेंट जहां पर पुलिस क्या करती है जाएगी आपके विड़ो में से सीधा चावी पर हात मारेगी जबकि उनका चावी पर हात मारने का कोई राइट नहीं हमारे साथ भी उर वह कहीं बार ऐसा करते हैं कि चावी निकाल करके इसको भार बुला लेंगे और फिर इससे पैसे वसूलें अब यहाँ पर ऐसा क्या हुआ भी कहना बड़ा मुश्किल है क्य आपकी बात टीक है अगर नहीं लगा को कुछ नहीं नहीं मिलेंगा ना अभीषेग जी तो तुब्लीक से आगर अगर ऐसा ही हो जाएगा तो केमरों पर पुलिस आ जाएगी तो मेरे साफ से जोरोती नहीं है लेकिन वाइलेशन होते हैं और फिर ये प्रेशान भी करते हैं पुब्लिक से गल्थ तरीके से पैसे भी वसुलते हैं लेकिन अब पूरे इंसिदेंट के अंदर अब जिस परसन ये गाड़ी चला रहा था उसके अगेस समझ लीजिए जो कारेवाई होने वाली हैं इनके अगेस भारतिय नाय सहीता का सेक्शन 221 सेक्शन 221 सेक्शन 135 और सेक्शन 109 अब ये तीनों जो सेक्शन लगेंगे इसके अंदर अलग-अलग सजा के प्राउधान है क्या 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 सेक्शन लगेगा सेक्शन 132 भातिय नाय सहीता लगेगा और सेक्शन 221 लगेगा जहां पर मैक्सिमम सजा का प्राउधान छे महीने का और फाइन लग सकता है इसके अलावा इस चोकी इसने गाड़ी के अंदर बठा करके ब्रेक मारी है और ऐसे में जो आपने बोला वो गा गाड़ी चलाई थी और जानमूझ करके ऐसी सिट्रेशन पैदा करी जिससे इन दो लोगों की जान जा सकती थी तो अटेंप टू मडर के चार्जिज लगेंगे और उसको पूरी उम्र उमर कैद कि इसको सजा हो सकती है और इसके कॉंसिक्वेंसिस बहुत ही भारी होंगे अ है छलेगी किसकी ज्यादा अगर पुलिस कहेगी खम तो रोक रहतं हैं सिर्फ चेकिंग कर रहे थे यह इसमें लाइट तोड़ी है लेकिन अगर गाड़ी वाला काए कते हैं नहीं यह मुधर जबरदस्ती उगाही करने की कोशिश कर रहे हैं है किसकी चलेगी ज्यादा सब् अगर पुलिस वाला आपके साथ बत्तमी जी कर रहा है रोड पे खड़े होकर तो इसका मतलब यह थो ना आप उसको बॉनट में बढ़ा के गुमा दोगे, उसको जानके जोखिन दाल दोगे, आप उसके अगेंस कालेवाई कर सकते हो, सो नुम्मर पर फोन करके पुलिस वालो में भेज सकते हो, anti-corruption में इनकी complaint दे सकते हो, सभी पुलिस वालों का नाम लिखा होता है, उनका name बेस नाम ने होता है, उनकी बैट पर उनका नमबर लिखा होता है, आप उनके senior officers को complaint कर सकते हो, सारे provision है, मैं मानता हूँ यह हरास करते हैं पुलिस वाले, रोड पे खड़े इसको बहुत भारी पढ़ने वाला है, अगर मैं इसी तस्वीर को ध्यान में रखूं, इसी तस्वीर को अगर example के तोर पर मैं लूँ, अगर इस पर यह प्रूव होता है कि इसने जान बूज कर मतलब भगाई यह गाड़ी, पुलिस वालों को बोनेट पर बैठाया है, तो इस सक्ष को जो गाड़ी चला रहा है, उसे उम्रकैद की सजा भुगतनी पड़ेगी, ती, विल्कुल उम्रकैद तक की सजा हो सकती है, इसमें जो प्रोवीजन है, उमरकैद तक की सजा का है, मतलब इसमें सजा दो साल की हो सकती है, पांस साल की हो सकती है, दस साल की हो सकती है और उमर के तक की सजा का प्राउदान है अच्छा पर चीज़ों की कैसे जाएं किस तरह की चीजों को रोकने यह जो लोग बॉनेट पर बिठा लेते पुलिस वालोगों देखो यह मेरी खालते दिल्ली में यह तीसरा चोथा वाक्या है जो इस तरह का पर पुलिस वालों को बॉनेट पर बिठा के गुमाया गए पहले भी एक बड़ा सोशल मीडिया में वाइरल हुआ था जहां पर दो कि लोगों के अंदर आज की रेट में टंपरामेंट नहीं है हर पसंद की हमारे देश के अंदर एक पॉंच पॉंच चुगी है वह इन पुल और लोगों के लिए ऐसे सरकमस्फांसिस पैदा कर देते हैं जिसमें वह बाद में आप दिखा करके इस तरह के केसिस को राजिस्टर करते हैं, अब देखें केस तो इनके अगेंस रेजिस्टर हो चुका है, मैंने पढ़ लिया है ये तीनों सेक्शन के अंदर के केस रेजि जो एक खिलाफ हुई है उसमें 109 लग गई है जिसमें उमर के तक की सजा हो सकती आप यह गहना चाहिए 132 भी लग गया है इसके अगेंस और 221 भी लग गया है इसके अलावे मैं आपको बतायता हूं देखिए इनके अगेंस चलान भी कटे जाएंगे जो वाइलेशन करें और मैं क्लियर बोलता हूं हमारे देश में जो यह क्रिमिनल कानून बने हुए है यह एक्यूज को बचाने के लिए बने हुए है लेकिन एक कहावस सुनी थी अभिशेग जी मैंने किसी टाइम में कि अगर हमारे देश में किसी फले पुले पेड़ के उपर भी अगर कोई तर्फिला भी हो गी और इसमें कमाल की बात हो रहा है यह कर सतने हुसकत अगे अवर्मेंट ओफिसर कभी भी सैटलमेंट नई कर सकते प्र्आइब पसके जा कर एक अधीन के साथ में कि आयू कि अधनी के आले सब्सक्राइब कर दो जाते हैं यहां पर सेटलमेंट को सजा होगी यह बाइजद बरी हो जाएगा अब बाइजद बरी होने के लिए क्या डिफेंस लेगा यह तो वक्त बताएगा इसको ठीक बहुत धन्यवाद वकील साब इस तरीके के मुद्व पर जानकारी देने के लिए है इस तरीके के जाग रुकता जरूरी है अब सड़क पर अगर सरकारी अधिकारी के साथ सरकारी कर्मी के साथ दबंग़े दिखाते हैं कुछ इस तरीके के हरकת करने की कोईशिश करते हैं तो समझ लीजे आपको ज़्यादा से जदा उम्र कैद तक की सजा हो सकती है सालों आप कूट का शेरी के चक्कर काट सकते हैं और अगर आई आप गिल्टी प्रूव हो जाते हैं आप दोशी पाए जाते हैं तब आप उम्र कैद की सजा भी भुगत सकते हैं तो सड़क पर संयम रखकर चलें देखकर चलें और भी लोग सड़क पर हैं वकिल साहब एक बार फिर आपका बहुत दो धन्यवाद दर्श को आपको चर्चा कैसी लगी कमेंट कर ज़रूर बताईगा धन्यवाद